हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक ठाकुर आप लोगों का स्वागत करता हूं zone tech के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। I hope आप लोगों को मज़ा आ रहा होगा पढ़ने में, ठीक है, आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे OCF को, ठीक है। तो अभी तक जो हम लोग बात कर चुके थे, जिस टॉपिक को हम लोग डिस्कस कर चुके थे, वो था हमारे पास मोस्ट एफिशिएंट और मोस्ट इकोनॉमिकल चैनल सेक्शन। हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारे पास स्पेसिफिक एनर्जी। कौन सा टॉपिक है? Specific energy. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे स्पेसिफिक एनर्जी को। हम लोग बात करते हैं किसकी साहब? स्पेसिफिक एनर्जी की। क्या होती है साहब स्पेसिफिक एनर्जी? तो देखिए पॉइंट क्या लिखा हुआ है, if the channel bed, if the channel bed is considered as a datum then sum of pressure head and velocity head is called as specific energy. क्या मतलब हुआ इसका, बात करते हैं। देखिए साहब, एक बार मैं पहले भी बता चुका हूँ, जब इंट्रोडक्शन ऑफ OCF में मैं बता रहा था तब भी मैं थोड़ी सी बात कर चुका था इसकी, अब थोड़ा सा अच्छे से बात कर लेते हैं। सपोज that ये है मेरे पास एक डेटम, ये मेरे पास क्या है, एक डेटम है, और ये है मेरे पास एक चैनल बेड, ये मेरे पास क्या है, एक चैनल बेड, ठीक है। अगर मैं बात करूं, चलो इसको लिख ही देता हूं मैं, ये है मेरे पास एक डेटम है, क्या है मेरे पास, डेटम, और ये है मेरे पास क्या साहब, चैनल बेड, ये है मेरे पास क्या, चैनल बेड। डेटम से लेके चैनल बेड तक की जो हमारे पास हेड था उसको हम किस नाम से जानते हैं, डेटम हेड। किस नाम से जानते हैं, डेटम हेड। अगर मैं बात करूं तो देखो जो मेरे पास चैनल बेड है उसके ऊपर हमारे पास जो बेसिकली थी वो क्या थी, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। कौन सी लाइन थी हमारे पास, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। तो ये जो मुझे लाइन मिल चुकी है वो कौन सी मिल चुकी है बेसिकली मुझे, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। इसके ऊपर जो मुझे लाइन मिलेगी वो मुझे कौन सी मिलेगी साहब, टोटल एनर्जी लाइन। इसके ऊपर जो मुझे लाइन मिलेगी वो कौन सी मिलेगी बेसिकली, टोटल एनर्जी लाइन। यहाँ पे अगर मैं बात करूंगा तो ये मेरे पास चैनल बेड है, चैनल बेड से हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन के बीच में जो हेड होता है हमारे पास उसको हम क्या बोलते हैं, प्रेशर हेड। उसको हम लोग क्या बोलते हैं साहब, प्रेशर हेड। तो ये है बेसिकली हमारे पास प्रेशर हेड, जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं वाई से। किससे, वाई से, ठीक है। और अगर मैं बात करूंगा हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन और टोटल एनर्जी लाइन के बीच में जो हेड होता है हमारे पास वो होता है हमारे पास वेलोसिटी हेड। कौन सा हेड होता है साहब, वेलोसिटी हेड। तो ये है मेरे पास वेलोसिटी हेड, वेलोसिटी हेड, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं किससे साहब, V square upon two G से। किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, V square upon two G से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये आ गया मेरे पास वेलोसिटी हेड और ये हो गया मेरे पास क्या साहब, प्रेशर हेड। और अगर मैं इसको भी ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगी सब, तीनों को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगी, टोटल एनर्जी। क्या मिल जाएगी मुझे, टोटल एनर्जी। बट अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो किसकी बात कर रहा हूँ, स्पेसिफिक एनर्जी की। किसकी बात कर रहा हूँ, स्पेसिफिक एनर्जी की। तो स्पेसिफिक एनर्जी जो बेसिकली होती है, देखो हमने ऊपर क्या बोला है, इफ द चैनल बेड, ये रहा हमारे पास channel bed, if the channel bed is considered as datum, अगर इसी चैनल बेड को मैं किसकी तरह कंसीडर कर लूं, इस डेटम की तरह कंसीडर कर लूं, उसी को मैं क्या मान लूं, डेटम मान लूं, तब जो मेरे पास सम होता है किस किस का, प्रेशर हेड का और वेलोसिटी हेड का, वो कहलाता है मेरे पास क्या, स्पेसिफिक एनर्जी। क्या कहलाता है सब, स्पेसिफिक एनर्जी। इसका मतलब कि अब मेरे पास जो सम होगा स्पेसिफिक एनर्जी के लिए वो किस किस का होगा साहब, specific energy. Specific energy E से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग इसको। ये होता है मेरे पास किस किस का सम होगा, y plus V square upon two G. तो ये हो जाएगा मेरे पास y plus V square upon two G. ये मुझे क्या मिल जाएगा सब, स्पेसिफिक एनर्जी। <clears throat> क्या मिल जाएगा मुझे, स्पेसिफिक एनर्जी। बात समझ आती है, ठीक है सब। एक तो ये फॉर्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो मैंने अभी लिखा है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है क्योंकि इसी से सब कुछ मैं करने वाला हूँ, ठीक है। स्पेसिफिक एनर्जी बेसिकली मेरे पास ये आ गई। इसका दूसरा रूप भी आपको देखने को मिल सकता है, कैसे, आइए बात कर लेते हैं। देखो डिस्चार्ज जो होता है बेसिकली हमारे पास क्या होता है, discharge. Discharge Q equals to जो मेरे पास होता है वो होता है मेरे पास कहीं ना कहीं क्या, एरिया इंटू वेलोसिटी। क्या होता है साहब, एरिया इंटू वेलोसिटी। तो डिस्चार्ज क्यू इक्वल्स टू मेरे पास आ गया एरिया इंटू वेलोसिटी। और देखो अगर मैं यहाँ से वेलोसिटी की अगर मैं बात करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगी साहब, डिस्चार्ज अपॉन एरिया। या ऐसे ना बात करके मैं ऐसे बात कर लूँ कि Q इक्वल्स टू, अगर मैं किसी रेक्टेंगुलर चैनल सेक्शन की बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ, रेक्टेंगुलर चैनल सेक्शन की अगर मैं बात कर रहा हूँ, तो उसकी विड्थ मैंने बी मान ली और उसकी डेप्थ मैंने वाई मान ली, इंटू बी हो गया, क्योंकि एरिया उसका क्या हो जाएगा मेरे पास, बी इंटू वाई हो जाएगा। तो अगर मैं बात करूं कि मैं क्यू को डिवाइड कर देता हूं किससे साहब, बी से। किससे डिवाइड कर देता हूं मैं, बी से, इक्वल्स टू हो जाएगा मेरे पास वाई इंटू वी। अगर मैं इसकी बात करूंगा तो ये जो बेसिकली मुझे मिला है ये मेरे पास क्या आ गया साहब, डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ। ये मेरे पास क्या आ चुका है, डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ।
इसकी बात पहले भी फ्लूइड मैकेनिक्स में हो चुकी है, ठीक है। डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ जो है उससे अवेयर हो आप लोग। और इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं किससे, क्यू से, स्मॉल क्यू से बेसिकली। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल क्यू से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो बेसिकली हमारे पास होगा वो क्या हो जाएगा, Q equals to Y into V, या मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ V equals to Q upon Y। क्या लिख सकता हूँ मैं, V equals to Q upon Y मैंने लिख दिया। अगर मैं इसकी बात करूंगा तो बेसिकली देखो क्या हो जाएगा, फिर मेरे पास फॉर्मूला जो है वो हो जाएगा मेरे पास E equals to Y plus V की जगह पे मैं लिख देता हूँ क्या, Q square upon two G into नीचे आएगा तो वो क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर। एक फॉर्मूला मुझे ये मिल चुका है E equals to Y plus Q square upon two G into Y square. ये मेरे पास सेकंड फॉर्मूला आ गया किसका साहब, स्पेसिफिक एनर्जी का। अब देखो स्पेसिफिक एनर्जी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बेसिकली हम लोगों को एक ग्राफ ड्रॉ करना है किस किस के बीच में, डेप्थ ऑफ फ्लो जो मेरे पास y है उसके बीच में और स्पेसिफिक एनर्जी के बीच में। किसके बीच में, स्पेसिफिक एनर्जी के बीच में। तो देखिए साहब, अगर मैं ग्राफ प्लॉट करता हूं तो देखिए ये है मेरे पास वर्टिकल लाइन, ये है मेरे पास हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन पे मैं ले रहा हूँ specific energy E, vertical line पे हमने लिया है Y मतलब डेप्थ ऑफ फ्लो, और हॉरिजॉन्टल लाइन पे हमने लिया है कैसा, E मतलब स्पेसिफिक एनर्जी। अब देखिए यहाँ पे इन दोनों के बीच में मुझे क्या करना है साहब, ग्राफ ड्रॉ करना है। जो मेरे पास इक्वेशन आ चुकी थी वो मेरे पास आ चुकी थी क्या, E equals to Y plus Q square upon two G into Y square. ये मेरे पास बेसिकली इक्वेशन आ चुकी थी अभी तक, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा तो देखो मुझे E और Y मतलब स्पेसिफिक एनर्जी और डेप्थ ऑफ फ्लो के बीच में मुझे क्या करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। अगर मैं इस E और Y के बीच में अगर मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूं तो ये तो क्या है साहब, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इसका मतलब यहाँ तो क्या ड्रॉ होना चाहिए, स्ट्रेट लाइन। तो ये जो मेरे पास ड्रॉ हुआ है वो मेरे पास क्या ड्रॉ हो गया साहब, स्ट्रेट लाइन। क्या ड्रॉ हो गया, स्ट्रेट लाइन। अब एक मेरे पास E ये है और मेरे पास ये भी Y है, इसका मतलब एक ग्राफ इसका भी ड्रॉ होना चाहिए। तो इसके ग्राफ की अगर मैं बात करूंगा तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से ग्राफ ड्रॉ होगा, ठीक है। ये मेरे पास किसका हो गया, E और वाई स्क्वायर का, ठीक है सर। तो मेरे पास एक स्ट्रेट लाइन हो गया किसके लिए, E और Y के लिए, और एक मेरे पास ये ग्राफ हो गया किस किसके लिए, E और वाई स्क्वायर के लिए। अगर मैं बात करूं कि इन दोनों का अगर मैं बनाना चाहता हूं क्या, कंबाइंड ग्राफ, क्या बनाना चाहता हूं मैं, कंबाइंड ग्राफ। तो इन दोनों का जो मेरे पास कंबाइंड ग्राफ होगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा, वो कुछ इस तरीके से मेरे पास बनेगा। बात समझ आती है कि नहीं आई? तो ये मेरे पास जो ग्राफ आ चुका है वो E इक्वल्स टू वाई और E equals to one upon Y square दोनों के लिए कंबाइंड ग्राफ मेरे पास बन चुका है। सपोज दैट ये जो मेरे पास ग्राफ है वो है किसी पर्टिकुलर डिस्चार्ज Q1 के लिए। <clears throat> किसके लिए? किसी पर्टिकुलर डिस्चार्ज Q1 के लिए।
और मैंने ले लिया कि मेरे पास एक और Q2 discharge है जो कि ज़्यादा है किससे साहब, Q1 से। किससे ज़्यादा है, Q1 से ज़्यादा है। अगर मेरे पास Q1 के लिए मैंने ग्राफ ड्रॉ कर चुका हूँ, अगर मुझे Q2 के लिए ड्रॉ करना है, इसका मतलब वो मूव होगा, वो कुछ इस तरीके से बनेगा Q2 के लिए, कुछ यहाँ पे जो ग्राफ ड्रॉ होगा वो किसके लिए हो जाएगा साहब, Q2 के लिए। जब भी मेरे पास डिस्चार्ज की वैल्यू बढ़ेगी, जब भी मेरे पास डिस्चार्ज की वैल्यू बढ़ेगी तो मेरा जो ग्राफ है, जो मेरा कंबाइंड ग्राफ है, वो हमेशा मूव करेगा in the rightward direction, in the rightward direction. और अगर मेरे पास डिस्चार्ज की वैल्यू कम होगी तो वो जो मेरे पास कंबाइंड ग्राफ है वो मूव करेगा इन द लेफ्टवर्ड डायरेक्शन। तो ये जो मेरे पास ग्राफ हो जाएगा वो किसके लिए हो जाएगा साहब, वो हो जाएगा Q2 के लिए, जो कि मेरे पास Q2 is more than Q1 है। बात समझ आती है कि नहीं आती है? बिल्कुल। तो ये जो मेरे पास ग्राफ हो गया बेसिकली वो किसके लिए हो गया साहब, ये किसके लिए हो गया मेरे पास, ई और वाई के लिए मैंने ग्राफ ड्रॉ कर लिया, ठीक है। ये बात समझ आती है। अगेन अगर मैं ग्राफ ड्रॉ करूं तो देखो यहाँ पे और चीज़ें हमें क्लियर होगी। वर्टिकल डायरेक्शन में मेरे पास वाई था और यहाँ पे मेरे पास क्या था साहब, ई था, ठीक है। मेरे पास जो ग्राफ आ चुका था वो मेरे पास कंबाइंड ग्राफ कुछ ये आ चुका था, आ चुका था, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं कि मैंने एक पॉइंट लिया जहां पे मुझे एक एनर्जी मिल रही है E1, कितनी एनर्जी मिल रही है मुझे, E1, ठीक है। E1 energy के लिए मुझे अलग-अलग जो मेरे पास डेप्थ आएंगी करस्पॉन्डिंग वो मुझे फाइंड आउट करनी है, ठीक है। मैंने स्पेसिफिक कोई भी एनर्जी ले ली जिसको मैंने नेम दे दिया क्या साहब, E1। इस E1 energy के लिए मुझे जो डेप्थ मिलेगी करस्पॉन्डिंग वो निकालना चाह रहा हूं मैं। तो देखो एक तो जो मेरे पास है, अगर इस E1 को अगर मैं आगे बढ़ा दूं, ऊपर बढ़ा दूं, तो ये कुछ इस तरीके से कट करेगी। अगर मैं बात करूं तो ये जो मेरे पास कंबाइंड ग्राफ है उसको कितनी जगह पे कट कर रही है, दो जगह पे। कितनी जगह पे, दो जगह पे। एक तो ये इस पॉइंट पे इसको कट कर रही है और एक इस पॉइंट पे इसको क्या कर रही है साहब, कट कर रही है, मैं बोल सकता हूँ इंटरसेक्ट कर रही है। बात समझ में आती है। अब इस E1 के करस्पॉन्डिंग जो मुझे डेप्थ मिलेगी, अगर मैं उसको वर्टिकल लाइन से मिला दूं, अगर मैं उसको किससे मिला दूं साहब, वर्टिकल लाइन से मिला दूं, तो इसका मतलब ये मुझे क्या मिल जाएगी, एक डेप्थ मिल जाएगी जिसको मैंने नाम दे दिया क्या साहब, Y1। क्या नाम दे दिया मैंने इसको, Y1 नाम दे दिया। दूसरा जो मेरे पास इंटरसेक्शन हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है मेरे पास, यहाँ पे हो रहा है, और इस डेप्थ को मैंने नाम दे दिया कैसा, Y2। इस डेप्थ को मैंने क्या नाम दे दिया, Y2 मैंने नाम दे दिया।
अगर मेरे पास y1 है और मेरे पास क्या है साहब y2 है, इसका मतलब यहाँ पे मुझे जो डेप्थ मिली है एक ही एनर्जी के करस्पॉन्डिंग, वो कितनी डेप्थ मिली है मुझे? दो। कितनी मिली है मुझे? दो। इसका मतलब ये जो दो मुझे डेप्थ मिली हैं इनको हम किस नाम से जानते हैं? ऑल्टरनेट डेप्थ के नाम से। किस नाम से जानते हैं? ऑल्टरनेट डेप्थ के नाम से हम इनको जानते हैं। सपोज that मैंने एक और एनर्जी यहाँ पे कंसीडर की और वो मैंने की इस पॉइंट पे, वो मैंने कौन से पॉइंट पे की? इस पॉइंट पे मैंने एनर्जी कंसीडर की। सपोज that यहाँ पे मैंने एक और एनर्जी ले ली, इसको दे दिया मैंने नाम। देखो इस कंबाइंड कर्व की अगर मैं बात करूंगा तो सबसे कम एनर्जी जो मुझे मिल रही है वो इसी पॉइंट पे मिल रही है। इसका मतलब ये जो मेरे पास एनर्जी होगी वो मेरे पास क्या होगी सब? ई मिनिमम। ये जो मेरे पास एनर्जी होगी वो क्या होगी सब? ई मिनिमम मेरे पास एनर्जी होगी। और इस ई मिनिमम के करस्पॉन्डिंग अगर मैं वर्टिकल लाइन से इसको मैं मीट कराता हूं तब जो मुझे डेप्थ मिलेगी उसको मैं किस डेप्थ के नाम से जानता हूं? क्रिटिकल डेप्थ के नाम से। किस नाम से जानता हूं? क्रिटिकल डेप्थ के नाम से। क्वेश्चन आता है ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, थ्योरेटिकल फॉर्म में आता है क्वेश्चन। क्या पूछा जाता है कि किसी भी एक स्पेसिफिक एनर्जी पे जहां पे मुझे दो डेप्थ मिलेंगी उस डेप्थ को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑल्टरनेट डेप्थ। क्या मिल, क्या बोलते हैं? Alternate depth. और अगर मैं बात करूं क्रिटिकल डेप्थ की तो उसके करस्पॉन्डिंग जो मेरे पास एनर्जी होगी वो क्या होगी? Minimum specific energy. वो जो एनर्जी होगी मेरे पास वो क्या होगी? Minimum specific energy. बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। ये मेरे पास ओरिजिन है। <clears throat> अब देखो अगर मैं और बात करूं तो ये जो मेरे पास y1 है वो मुझे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि y1 is greater than yc। Critical depth मेरे पास यहाँ तक ही है ओरिजिन से अगर मैं कंपेयर करूंगा, और y1 मेरे पास ओरिजिन से लेके कहाँ तक है? यहाँ तक है। इसका मतलब y1 जो मेरे पास होगा it is greater than yc। और अगर मैं बात करूंगा y2 की तो y2 जो मेरे पास होगा वो होगा लेस देन yc, वो होगा लेस देन yc। मतलब एक जो मेरे पास ऑल्टरनेट डेप्थ है वो मेरे पास yc मतलब क्रिटिकल डेप्थ से ज़्यादा होगी, और दूसरी जो मेरे पास होगी वो क्या होगी सब लेस देन होगी, वो क्या होगी? लेस देन होगी। बात समझ में आती है? तो ये मेरे पास ज़्यादा होगी और ये मेरे पास क्या होगी सब लेस देन होगी। और यहाँ पे तो मुझे मिल ही रही है क्या सब yc मतलब क्रिटिकल डेप्थ मुझे मिल ही रही है। ठीक है, जहाँ पे मेरे पास डेप्थ ऑफ फ्लो ज़्यादा होगा वहाँ पे मेरे पास जो वेलोसिटी होगी वो क्या होगी? सपोज that इसके करस्पॉन्डिंग जो मेरे पास वेलोसिटी है उसको मैंने क्या नाम दे दिया? V1। Y1 के करस्पॉन्डिंग जो मेरे पास वेलोसिटी है उसको मैंने क्या नाम दे दिया? V1। इसका मतलब यहाँ पे जो मेरे पास वेलोसिटी होगी वो होगी मेरे पास लेस देन VC, मतलब क्रिटिकल वेलोसिटी से कम वेलोसिटी, क्रिटिकल वेलोसिटी से कम वेलोसिटी। और अगर मैं बात करूं यहाँ की तो यहाँ पे जो मेरे पास वेलोसिटी होगी जब मेरे पास डेप्थ कम है तो V2 जो मेरे पास होगी it is more than, it is more than VC, it is more than VC, मतलब क्रिटिकल वेलोसिटी से बेसिकली क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर मैं बात करूं इसकी तो देखो y1 is greater than yc, v1 is less than vc, और अगर मैं यहाँ पे बात करूंगा तो y2 is less than V, uh, yc और v2 is greater than vc। अगर इन कंडीशन को अगर मैं ध्यान से देखूं तो देखो यहाँ पे क्या मैं ये बोल सकता हूँ, नोट डाल के हम लोग लिख सकते हैं क्या कि first point, if v1 is less than vc and y1 is greater than yc। अगर मेरे पास वेलोसिटी कम है किससे, किससे, क्रिटिकल वेलोसिटी से, इसका मतलब ये मेरे पास जो फ्लो होगा वो क्या कहलाएगा मेरे पास, सब क्रिटिकल फ्लो। क्या कहलाएगा मेरे पास, सब क्रिटिकल फ्लो। और सब क्रिटिकल फ्लो के लिए जो हमारे पास फ्राउडे नंबर की जो हमारे पास वैल्यू होती है वो क्या होती है सब, लेस देन वन। वो मेरे पास जो वैल्यू होती है वो क्या होती है हमारे पास, लेस देन वन होती है। ठीक है, सेकंड अगर मैं पॉइंट लिखना चाहूँ तो मैं बोल सकता हूँ if V, if V one या मैं बोल सकता हूँ V, V equals to V C, जो मेरे पास वेलोसिटी है वो अगर मेरे पास क्रिटिकल वेलोसिटी के इक्वल है एंड डेप्थ ऑफ फ्लो जो है मेरे पास वो किसके इक्वल है साहब, क्रिटिकल डेप्थ के अगर इक्वल है तो ऐसे फ्लो को मैं क्या बोलूँगा साहब, क्रिटिकल फ्लो। क्या बोलूँगा साहब, क्रिटिकल फ्लो। यहाँ पे जो मेरे पास फ्राउडे नंबर की जो मेरे पास वैल्यू होगी वो किसके इक्वल होगी साहब, वन के इक्वल। यहाँ पे मेरे पास जो फ्राउडे नंबर की वैल्यू होगी वो किसके इक्वल होगी, वन के इक्वल। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्ड जो हमारे पास कंडीशन बनती है वो क्या बनती है, इफ वी मतलब वेलोसिटी we one we to बोल दूं मैं, अगर मेरे पास वेलोसिटी ज़्यादा है किससे साहब, वी सी से, एंड अगर मेरे पास वाई जो है <clears throat> मतलब वाई टू जो मेरे पास है वो लेस देन है किससे साहब, वाई सी से, तब मेरे पास जो फ्लो होगा वो क्या कहलाएगा साहब, सुपर क्रिटिकल फ्लो। क्या कहलाएगा साहब, super critical, super critical flow. ये मेरे पास कहलाएगा सुपर क्रिटिकल फ्लो। <clears throat> और यहाँ पे मेरे पास जो फ्राउडे नंबर की जो वैल्यू होगी वो ज़्यादा होगी किससे साहब, मोर देन वन, या मैं बोल सकता हूँ ग्रेटर देन वन। जब मेरे पास सब क्रिटिकल और सुपर क्रिटिकल फ्लो मैं लास्ट सेशन में जब डिस्कस कर रहा था तब मैंने बताया था आप लोगों को, एक तो मेरे पास कहलाता है टोरेंशियल फ्लो और दूसरा मेरे पास कहलाता है क्या, ट्रैंक्वल फ्लो। क्या कहलाता है? ट्रैंक्वल फ्लो। इसको मैंने कोरिलेट किया था किससे? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार से किया था या नहीं किया था, ठीक है ना। उसके थ्रू आपको इजीली ये याद भी हो गया था। मैंने बोला था जब मेरे पास फ्राउडे नंबर कम होगा किससे, वन से, इसका मतलब फ्लो जो होगा मेरे पास वो क्या होगा, सब क्रिटिकल फ्लो होगा। और सब क्रिटिकल फ्लो होगा इसका मतलब क्या होगा, ट्रैंकल जो एग्जाम्पल हो जाएगा या ट्रैंकल जो फ्लो है वो किसका हो जाएगा सब, सब क्रिटिकल का। क्यों? क्योंकि ट्विंकल मतलब छोटा, यही तो मैंने कोरिलेट किया था। और टोरेंशियल जो हमारे पास था वो किसका हो जाता सब, सुपर क्रिटिकल का। किसका हो जाता? सुपर क्रिटिकल का। बात समझ में आती है? तो ये बेसिकली हमने क्या डिस्कस कर लिया सब, स्पेसिफिक एनर्जी। क्या डिस्कस किया हमने? स्पेसिफिक एनर्जी हमने डिस्कस की है, ठीक है। आगे चलते हैं हम। आगे हमारे पास जो है वो क्या है हमारे पास, क्रिटिकल डेप्थ। क्या है हमारे पास? Critical depth. तो अगर क्रिटिकल डेप्थ की अगर हम बात करेंगे तो देखो बेसिकली क्या है साहब, for rectangular section, for rectangular section for critical flow जो हमारे पास कंडीशन होती है वो क्या हो जाती है हमारे पास, Q square T upon G into A Q equals to one. क्या हो जाती है हमारे पास condition, Q square T upon G into A Q equals to one, ठीक है ना। बेसिकली है क्या यहाँ पे, है ये कि अगर मैं बात करूंगा Q square T upon G into A Q equals to one, ये मेरे पास कंडीशन बन जाती है किसकी साहब, फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन के लिए, क्रिटिकल फ्लो के लिए, ठीक है। तो अगर मैं बात करूंगा कि मेरे पास क्या है सब, रेक्टेंगुलर सेक्शन है। मेरे पास क्या है सब, रेक्टेंगुलर सेक्शन है। यहाँ पे मेरे पास जो विड्थ है इसकी वो क्या है सब, मेरे पास बी है। मेरे पास क्या है, बी है। और अगर मैं क्रिटिकल फ्लो की अगर मैं बात कर रहा हूँ, इसका मतलब जो मेरे पास डेप्थ ऑफ फ्लो होगी वो क्या कहलाएगी सब, मेरे पास क्रिटिकल डेप्थ ऑफ फ्लो। क्या कहलाएगी, क्रिटिकल डेप्थ ऑफ फ्लो। यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा तो देखो इसका भी मैं बता चुका हूँ आप लोगों को पहले ही, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पे मेरे पास जो थिकनेस होगी वो विड्थ ऑफ द सेक्शन के किसके इक्वल होगी साहब, विड्थ ऑफ द सेक्शन के क्या होगी, इक्वल होगी। तो बेसिकली अगर मैं यहाँ पे बात करूँ टी इक्वल्स टू मेरे पास बी हो जाएगा, और एरिया की अगर मैं बात करूंगा तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, बी इंटू वाई सी। इस सेक्शन का जो मेरे पास एरिया होगा, जो मैंने रेक्टेंगुलर सेक्शन ले रखा है, उसका मेरे पास एरिया आ जाएगा कितना, बी इंटू वाई सी। अगर मैं इनको यहाँ पे पुट करूँगा तो मेरे पास क्या हो जाएगा, बेसिकली मेरे पास हो जाएगा क्यू स्क्वायर इंटू टी की जगह पे मैं क्या लिख देता हूँ, B sorry B upon G into A की जगह मैं पुट कर सकता हूँ बी इंटू वाई सी का whole cube equals to one. B से बी मेरे पास कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और मुझे क्या मिलेगा साहब, Q square upon G into B square into Y C का whole cube equals to one into Y C का whole cube equals to one. अगर मैं यहाँ से बात करूँ तो देखो <clears throat> मैं लिख सकता हूँ क्या, Q square upon B square, या इसको ऐसे मत लिखो, ऐसे लिख लो, Q square upon B square upon G into Y C का whole cube equals to one. ये भी मैं लिख सकता हूँ। मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि कभी भी अगर मैं पर्टिकुलर डिस्चार्ज को अगर मैं विड्थ से डिवाइड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाता है साहब, डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ। क्या मिल जाता है, डिस्चार्ज पर यूनिट विड्थ, जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूं किससे साहब, स्मॉल क्यू से। किससे, स्मॉल क्यू से। इसका मतलब यहाँ पे बेसिकली मेरे पास ये क्या हो जाएगा, small Q square upon G into Y C का whole cube equals to one. ये हो जाएगा मेरे पास, क्या हो जाएगा, Q square upon G into Y C का whole cube equals to one. यहाँ से मुझे निकालना क्या था साहब, मुझे निकालना था क्रिटिकल डेप्थ। क्या निकालना था, क्रिटिकल डेप्थ। इसका मतलब अगर मैं इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा मेरे पास वाई सी का whole cube equals to equals to Q square upon G equals to क्या हो जाएगा मेरे पास, क्यू स्क्वायर अपॉन जी। इसका मतलब मेरे पास क्या हो जाएगा, वाई सी मतलब critical depth equals to Q square upon G का, इसकी पावर कितनी हो जाएगी मेरे पास, वन बाई थ्री। यहाँ से मेरे पास क्रिटिकल डेप्थ ये आ जाएगी, जो कि क्या आ चुकी है मेरे पास, Y C equals to Q square upon G की पावर वन बाई थ्री। बहुत बार ये फॉर्मूला पूछा जाता है क्रिटिकल डेप्थ का, कभी कभी डायरेक्ट पूछा जाता है, कभी कभी वैल्यू दे देता है यहाँ पे आप लोगों को, जैसा भी कन्वीनियंट होता है क्वेश्चन को कभी कभी चेंज भी कर देता है, बट इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पूछा जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है ना। तो यहाँ से मेरे पास बेसिकली ये क्या हो गया साहब, क्रिटिकल डेप्थ। तो हम लोग इसके बारे में भी डिस्कस कर चुके हैं कि क्रिटिकल डेप्थ हमारे पास क्या होती है। Critical depth, it is the depth at which specific energy is minimum. Critical depth हमारे पास बेसिकली क्या होती है साहब, ये वो डेप्थ होती है जिसमें हमारे पास स्पेसिफिक एनर्जी कैसी होती है, मिनिमम होती है। अभी जो मैंने लास्ट टाइम पे ग्राफ बनाया था, ठीक है ना, लास्ट स्लाइड में मैंने जो ग्राफ बनाया था उसमें हम लोगों को शो भी हो गया था कि क्रिटिकल डेप्थ हमें कहाँ पे मिल रही थी, जहाँ पे हमारे पास स्पेसिफिक एनर्जी क्या थी सब, मिनिमम थी। तो ये पॉइंट वही इंडिकेट आप लोगों को कर रहा है। बात समझ आती है? ये जो मैंने बनाया था, अगर ध्यान नहीं आ रहा थोड़ा सा तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। ये मैंने बनाया था, यहाँ पे मैंने जो एनर्जी ली थी वो थी हमारे पास क्या, ई मिनिमम, और मैंने बोला था इसी के करस्पॉन्डिंग जो मुझे डेप्थ मिल रही है वो क्या था इसमें मेरे पास, क्रिटिकल डेप्थ। क्या थी मेरे पास, क्रिटिकल डेप्थ, ठीक है। तो ये बेसिकली हम लोगों ने कर लिया।
ठीक है, आगे अगर मैं बात करूं तो देखो क्या होगा, इसको मिटा ही देता हूं। ठीक है साहब, आगे अगर हम बात करेंगे तो देखो नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट है वो क्या है, for a particular specific energy, for a particular specific energy the discharge will be maximum. एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक एनर्जी के लिए डिस्चार्ज जो होगा वो मैक्सिमम होगा कब, if the flow is critical flow. अगर मेरे पास जो फ्लो होगा वो कैसा होगा, क्रिटिकल फ्लो होगा, ठीक है ना। For a particular specific energy, कोई भी हमने एक स्पेसिफिक एनर्जी हमने सेलेक्ट कर ली, उसके लिए जो डिस्चार्ज होगा वो मैक्सिमम होगा, लेकिन कब होगा, जब मेरे पास फ्लो कैसा होगा साहब, क्रिटिकल फ्लो होगा। कैसा होगा, क्रिटिकल फ्लो होगा, ठीक है, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो हमारे पास है क्या, क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो कौन सा है, क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी, ठीक है। देखते हैं साहब क्या है क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी में, ठीक है, क्योंकि अभी तक जो हम लोगों ने बेसिकली बात कर ली है वो किस किस की कर ली है, क्रिटिकल फ्लो की कर ली है, ठीक है। अब हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी की। तो देखिए साहब क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी, देखो एनर्जी जो हमारे पास स्पेसिफिक एनर्जी थी वो थी E equals to Y plus V square upon two G. ये थी मेरे पास क्या, स्पेसिफिक एनर्जी। अगर इसी फॉर्म को क्रिटिकल फॉर्म में अगर मैं लिखूं तो मैं क्या बोल दूंगा, E C equals to Y C plus V C square upon two G. ये मेरे पास क्रिटिकल फॉर्म में हो गया ये फॉर्मूला, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि मेरे पास जो डिस्चार्ज होगा वो होगा एरिया इनटू वेलोसिटी, इनमें भी क्रिटिकल की मैं बात करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस फॉर्मूले को क्या लिख सकता हूँ basically, E C equals to Y C plus, अगर मैं वी सी की जगह पे अगर मैं क्या लिखूंगा, क्यू अपॉन ए सी, अगर मैं ये लिखूंगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन ए सी का whole square upon two G, और ये मेरे पास जो हो जाएगा वो हो जाएगा मेरे पास Y C plus Q C upon two G into A C का होल स्क्वायर, ठीक है साहब। For critical flow, critical flow के लिए हम और क्या जानते हैं साहब, for critical flow, critical flow के लिए अभी हमने जो लास्ट कंडीशन निकाली थी वो क्या थी हमारे पास, Q square into T upon two G into A C का whole cube equals to one, ठीक है। ये थी हमारे पास कंडीशन, ठीक है। क्या थी हमारे पास, ये टू जी नहीं था यहाँ पे, जी था, ठीक है, तो ये बेसिकली मेरे पास ये हो जाएगा Q square into T upon G into A C का होल क्यू इक्वल्स टू वन। ये मेरे पास फॉर्मूला था। तो देखो बेसिकली अगर मैं यहाँ से बात करूँ, मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, मुझे चाहिए साहब किसकी, Q square upon A C square. तो अगर मैं बात करूँगा क्यू स्क्वायर अपॉन एक ए सी स्क्वायर को मैं यहाँ रहने देता हूँ, इंटू बचा क्या मेरे पास, T upon G into A C equals to one, ये मेरे पास बच रहा है। इसका मतलब मेरे पास क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन ए सी का होल स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा मेरे पास, अगर मैं इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ऊपर चला जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा मेरे पास, G into A C upon T, G into A C upon T. ये मेरे पास क्या आ गया, Q square upon A C का होल स्क्वायर। अगर मैं उसको पुट कर दूंगा यहाँ पे तो देखो मुझे क्या मिल जाना चाहिए, ई सी। तो मैं बोलूँगा E C equals to Y C plus Q square upon A C square की जगह पर अगर मैं ये पुट करूँगा तो मुझे क्या पुट हो जाएगा मेरे पास, G into A C upon two G into T. G से जी क्या हो जाएगा सब कैंसिल आउट हो जाएगा और मेरे पास क्या आ जाएगा, E C equals to Y C plus A C upon two T. ये मेरे पास आ जाएगा किसका फार्मूला साहब, क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी का। किसका फार्मूला आ जाएगा मेरे पास, क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी का फार्मूला मेरे पास ये बेसिकली हो जाएगा। यही फार्मूला हमारे पास ऊपर लिखा हुआ था, देखिए E C equals to Y C plus A C upon two T, और यहाँ पे मेरे पास क्या फार्मूला आ चुका है, E C equals to Y C plus A C upon two T. ठीक है, अगर मैं बात करूँ फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन, किसके लिए मैं बात करूँ, फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन। अगर मैं बात करूंगा फॉर रेक्टेंगुलर सेक्शन, इसका मतलब ये है मेरे पास सब रेक्टेंगुलर सेक्शन जिसकी विड्थ है मेरे पास कितनी बी और जिसकी डेप्थ है मेरे पास कितनी सब वाई सी। डेप्थ मेरे पास कितनी है सब वाई सी, बस में क्रिटिकल डेप्थ ऑफ फ्लो। अगर मैं इसकी बात करूंगा, अगर मैं यहाँ पर पुट करूंगा तो देखो ई सी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा मेरे पास, वाई सी प्लस रेक्टेंगुलर है, इसका मतलब एरिया कितना हो जाएगा इसका बी इंटू वाई सी। तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे बी इंटू वाई सी। अगर मैं रेक्टेंगुलर सेक्शन ले रहा हूँ तो यहाँ पे जो थिकनेस होगी वो भी किसके इक्वल हो जाएगी, विड्थ ऑफ द सेक्शन के, इसका मतलब B into Y C upon two into B. B से भी क्या हो जाएगा साहब, कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब मेरे पास क्या बचेगा, E C equals to Y C plus Y C by two, जो कि हो जाएगा मेरे पास three by two into Y C. अगर यहाँ पे मैं बात करूँगा तो मेरे पास जो अल्टीमेटली जो मेरे पास रिजल्ट आएगा वो कितना आ जाएगा सर, मेरे पास 1.5 लिख सकता हूँ मैं इसको इंटू वाई सी। ये मेरे पास जो रिजल्ट आ गया वो किसके लिए आ गया साहब, critical specific energy for rectangular channel section, या फिर मैं बोल सकता हूँ रेक्टेंगुलर सेक्शन। ठीक है, अगर मैं आगे बात करूं तो देखो एक और हमारे पास रिजल्ट होता है फॉर Triangular section, for triangular section. अगर ट्रायंगुलर सेक्शन की अगर मैं बात करता हूँ तो इसके लिए जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो आएगा हमारे पास E C equals to one point two five into Y C. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है कि मेरे पास ट्रायंगुलर सेक्शन के जो लिए जो मेरे पास रिजल्ट आएगा वो कितना आएगा मेरे पास E C equals to one point two five into Y C. देखो ऊपर भी यही लिखा हुआ है <clears throat> थ्योरेटिकल फॉर्म में। For rectangular channel E C equals to one point five Y C and for triangular channel E C equals to one point two five into Y C. तो यहाँ पे बेसिकली हम लोगों ने डील किया है किसको साहब, स्पेसिफिक एनर्जी को। उससे रिलेटेड जो भी था हमारे पास क्रिटिकल सेक्शन जो भी था, क्रिटिकल फ्लो हो चाहे मेरे पास क्रिटिकल स्पेसिफिक एनर्जी हो, दोनों को हमने बेसिकली डिस्कस किया है। क्वेश्चन इस टॉपिक से आना ही आना है, इसीलिए थोड़ा सा अच्छे से इसको पढ़ना, ठीक है। Okay, thank you very much.